लंबे समय से एक सवाल बना हुआ था कि क्या अखिलेश और शिवपाल साथ आएंगे, लेकिन बीते दिन इस सवाल का जवाब मिल गया। लेकिन जवाब आते ही यूपी की सियासत में हलचल भी मच गई और अब BJP का डर उसके बयानों में एक बार फिर सामने आया, जब अखिलेश और शिवपाल की मुलाकात के बाद डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya की प्रतिक्रिया आई। तो क्या बोले डिप्टी सीएम, आइए देखते हैं। यूपी चुनाव के नजदीक आते ही यूपी में सियासी हलचल बढ़ गई है और गठबंधनों का दौर तेज हो गया है और इस मामले में सपा का पड़ला सबसे ज्यादा भारी नजर आ रहा है, क्योंकि सपा के साथ सबसे ज्यादा पार्टियों का गठबंधन हो चुका है। अब इसी के चलते सत्ताधारी BJP की टेंशन बढ़ गई है और उनकी ये टेंशन उनके बयानों में जाहिर होती है। उसी कड़ी में अब समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhilesh yadav और प्रसपा प्रमुख ShivpalYadav की मुलाकात के बाद उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya की प्रतिक्रिया आई है। Keshav Prasad Maurya ने कहा कि साल 2022 में एक बार फिर 300 से ज्यादा सीटें जीतकर BJP की सुशासन वाली सरकार बनने जा रही है। चाचा भतीजे मिले, चाहे बुआ भतीजे मिले, चाहे कांग्रेस और सपा मिले या फिर सारे मिल जाएं, तब भी खिलना तो कमल ही है। आपको बता दें कि बीते दिन यानी गुरुवार को कभी प्रतिद्वंदी रहे अपने चाचा और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया के मुखिया Shivpal Singh Yadav से उनके आवास पर जाकर मुलाकात की और इस दौरान दोनों दलों के बीच गठबंधन की बात तय हुई। दोनों के बीच लगभग 40 मिनट तक बातचीत हुई। बता दें कि चाचा भतीजे के साथ आने के बाद अब BJP की टेंशन जरूर बढ़ गई है, क्योंकि BJP शिवपाल पर डोरे डाल रही थी और उनके सहारे सपा के किले में सेंधमारी के सपने देख रही थी। db live ki report.